नमस्कार मित्रों, sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम यत्न ज्ञान करेंगे। यत्न कहते किसे हैं, इसे थोड़ा सा समझेंगे तो आगे फिर चलने में कोई दिक्कत ना होगी। यत्न का मतलब होता है कोशिश करना या चेष्टा। जब हम कोई कार्य करते हैं तो उसके लिए कोशिश करनी पड़ती है या चेष्टा करना पड़ता है या प्रयास करना पड़ता है, वही यत्न है। यहाँ वर्णों को बोलने में भी चेष्टा करनी पड़ती है। इसके लिए यहाँ प्रयत्न शब्द का प्रयोग किया गया है। प्रयत्न शब्द और सुंदर हो जाता है थोड़ा सा। प्रकृष्ट यत्नः इति प्रयत्नः, अर्थात उत्कृष्ट से, उत्कृष्ट रूप से यत्न ही प्रयत्न है। बोलने में उच्चारण जब हम करते हैं तो उसके लिए प्रयत्न करना पड़ता है, लेकिन उत्कृष्ट रूप से जो प्रयत्न करना पड़ता है वही प्रयत्न है। पहले हमने बताया था कि जो प्रयत्न है दो प्रकार का है। कौन-कौन से दो प्रकार हैं? नंबर एक है आभ्यंतर प्रयत्न, नंबर दो बाह्य प्रयत्न। आभ्यंतर प्रयत्न और बाह्य प्रयत्न। आभ्यंतर प्रयत्न जब होता है जब कोई वर्ण का उच्चारण करना है, उच्चारण करने पर हम कहीं ना कहीं अंदर ही एक चेष्टा करते हैं, एक प्रयास करते हैं वर्ण के उच्चारण से पहले, वो चेष्टा आभ्यंतर प्रयत्न कहलाती है। जब वर्ण पूर्ण रूप से बाहर आने के लिए तत्पर होता है या वो पूर्ण आ जाता है तो वो सारी चेष्टा मिलकर के बाह्य प्रयत्न में भी बदल जाती है। ये दोनों ही प्रयत्न उच्चारण को आ, सही करते हैं। तो आज हम आभ्यंतर प्रयत्न के विषय में अध्ययन करेंगे। यदि आपने ये आभ्यंतर नंबर एक लिख लेता हूं मैं यहां, आभ्यंतर प्रयत्न। आभ्यंतर प्रयत्न पांच प्रकार का होता है। यह पांच प्रकार का होता है।
जब इसको देखा जाए, इसमें थोड़ी सी एक बात और समझ लें फिर आगे चलेंगे। आभ्यंतर प्रयत्न बाह्य प्रयत्न से कम होता है। आगे आने वाली वीडियो में हम बताएंगे, आज केवल हम आभ्यंतर प्रयत्न के बारे में ही बताएंगे क्योंकि फिर बहुत लंबा वीडियो हो जाता है। अब सोच रहे हैं हम छोटे-छोटे वीडियो, अ, बनाए जाएं जिससे कि आपको भी कोई दिक्कत ना हो, समय भी ज़्यादा खराब ना हो और अध्ययन भी अच्छे से हो पाए। तो आभ्यंतर प्रयत्न जो होता है वो पांच प्रकार का होता है, बाह्य प्रयत्न जो होता है वो ग्यारह प्रकार का होता है। हम जब कोई अंदर कोई चीज शुरू करते हैं तो वो आसानी से शुरू हो जाती है और उसमें कोई दिक्कत भी पैदा नहीं होती। तो वो अंदर की चेष्टा है, ये मान लीजिए कि बड़ी सरल होती है और इसलिए हमें वहाँ कम प्रयास करना पड़ता है। लेकिन बाहर आते ही जगत में बहुत सारी दिक्कतें पैदा हो जाती हैं। तो सोचने पर जो चीज़ें होती हैं वो कम होती हैं। तो मैं इसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा, ये आध्यात्म का विषय हो जाएगा। मैं इसी में आता हूं। आभ्यंतर प्रयत्न यह पांच प्रकार का होता है। तो पांच प्रकार कौन-कौन से होते हैं इन्हें जरा देख लेते हैं। यहां लिख लेता हूं मैं प्रकार। नंबर एक, स्पष्ट, स्पष्ट। नंबर दो, ईषद स्पष्ट। तीन, विवृत। चार, ईषद विवृत। पांच, संवृत। स्पष्ट, ईषत् स्पष्ट, विवृत, ईषद विवृत, संवृत। मैं इनके एक चार्ट के द्वारा समझाने की कोशिश करूंगा कि कौन-कौन से अक्षर हैं जो स्पष्ट में आते हैं, कौन से हैं जो ईषत् स्पष्ट में आते हैं, विवृत में आते हैं, और इनको बताऊंगा भी कि इनकी व्याख्या भी करूंगा। तो यहाँ चार्ट शुरू करता हूं, मैं लिख लेता हूं पहले स्पष्ट, ईषत् स्पष्ट, विवृत, ईषद विवृत, संवृत।
स्पृष्ट के लिए कहा गया है स्पृष्टम स्पर्शानाम, स्पृष्टम प्रयत्नम स्पर्शानाम, अर्थात स्पर्शों का जो प्रयत्न किया जाता है वो स्पृष्ट कहलाता है। स्पर्श क्या है? पहले हमने बताया था कादियो मावशाना स्पर्शः, अर्थात का से लेकर के मां तक जितने भी अक्षर हैं, जो भी वर्ण हैं, वो सब स्पर्श कहलाते हैं। तो ये वही स्पर्श स्पृष्ट हैं। देखिए, का, खा, गा, घा, ङा, चा, छा, जा, झा, या, टा, ठा, डा, ढा, णा, ता, था, दा, धा, ना, पा, फा, बा, भा, मा। काद्योमावसाना स्पर्शा, का से लेकर के मां तक ये सारे अक्षर जो हैं स्पर्श कहलाते हैं और इनको स्पृष्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पृष्ट। अगला आता है ईषत् स्पृष्ट। ईषत् स्पृष्ट होता है अंतस्थों का। इसमें कहा गया है ईषत् स्पृष्टम अंतस्थानाम, अर्थात जो अंतस्थ हैं, अंतस्थ कौन है? अंतस्थ हैं या, वा, रा, ला, ये अंतस्थ कहलाते हैं। विवृत विवृतम स्वराणाम, अर्थात स्वरों को विवृत कहा जाता है। बहुत ही सरल है, एक बार यदि इसको अभ्यास कर लेंगे तो ये जीवन में कभी भी नहीं भूलेंगे। विवृत कहते हैं स्वरों को। तो स्वर कितने हैं हमारे? हमें पता है नौ है। आ, ई, उ, ऋ, लिर, ए, आई, ओ, औ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये स्वर जो होते हैं मैंने इनको बताया है, इनको अच भी बोला जाता है। इनके जो बोला जाएगा वो विवृत भी बोला जाएगा। अभी इसमें व्याख्या करनी बाकी है, अभी बताता हूं। ईसत विव्रत, ईसत विव्रतम ऊष्माणाम, यह आया था ईसत स्पृष्टम अंतस्थानाम, यह है ऊष्माणाम, अर्थात श श सा हा, श श सा हा, ये ईषद विवृत हैं। संवृत, संवृत में आ रहता है, लेकिन आ कौन सा होता है? ह्रस्व। याद रखना इस चीज को, ये बहुत ही आ, याद रखने वाला है। संवृत, संवृत में ह्रस्व आ, एक आ यहां पर भी है, एक यहां पर भी है, तो इनमें अंतर समझ लें थोड़ा सा। जब भी हम बोलें, बोलने में जब प्रयोग होगा, जो जो उच्चारण करते समय प्रयोग होगा वो संवृत आ होता है। जब प्रश्न आ जाता है कि संवृत आ कब होता है, तो प्रयोग के समय, उच्चारण के समय। परंतु जब भी हम क्रिया सिद्धि करेंगे या यो मानो कि अकाह सवर्णे दीर्घा जब प्रयोग किया जाएगा संधियों में, तो उस समय जो आ है, ये वाला आ, ये विवृत हो जाता है। तो क्रिया सिद्धि में, प्रक्रिया सिद्धि में क्या हो जाएगा? आ विवृत हो जाएगा, और उच्चारण के समय या उसके प्रयोग के समय आ संवृत हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम स्पृष्ट पे आते हैं कि स्पृष्ट कहते कैसे हैं। सूत्र में स्पर्श, स्पर्शानाम स्पृष्टम साफ है, जब जिह्वा जिन जिन स्थानों को स्पर्श करती चली जाती है, या यूं कहें कि स्पर्श करना ही स्पष्ट है। ईषत स्पृष्ट का मतलब होता है, ईषत जो शब्द है, ये ईषत या ईषद, ये जो शब्द है इसका मतलब होता है थोड़ा या कम। यहां स्पष्ट आया था, यानी स्पर्श करे जिह्वा, इन अक्षरों को स्पर्श करती है तो स्पष्ट होता है, लेकिन थोड़ा या कम स्पर्श करे, क्योंकि ईषत स्पष्ट है। जिह्वा जब विशेष स्थानों को, जो इनके स्थान दिए गए, स्थान के विषय में हमने पहले बता चुके हैं, तो इनके जो स्थान हैं, जब जिह्वा उनको स्पर्श करती है थोड़ी मात्रा में, अधिक नहीं, अधिक करेगी तो फिर ये हो जाएगा, स्पष्ट हो जाएगा। तो ये या वा रा ला जब इनको बोलते हैं तो जिह्वा थोड़ी या कम उन स्थानों को स्पर्श करती है जहां से इनकी उत्पत्ति होती है। विवृत बता ही दिया कि स्वरों को विवृत कहते हैं, लेकिन विवृत कहते किसे हैं? विवृत का सीधा तात्पर्य होता है यहां जिह्वा स्पर्श कर रही है, यहां कम स्पर्श कर रही है, यहां मुख का खुला रहना ही विवृत है, मुख जिसमें खुला रहे। अब इसको देखेंगे तो प्रयोग करेंगे, पता चलेगा कि विवृत मतलब मुख खुला रहता है। आ, ई, उ, ऋ, लिर, ए, ऐ, ओ, औ, इनमें मुख खुला रहता है, जिसमें मुख खुला रहे वह विवृत। ईषद विवृत, फिर वही आ गया, ईषद का मतलब कम, यानी कम जिसमें मुंह खुला रहे, मुंह तो खुले परंतु कम खुले तो वो ईषद विवृत हो जाता है। श, श, स, ह, इसमें खुला तो है मुंह परंतु कम। संवृत मैंने आपको बता ही दिया। इस प्रकार से ये स्पर्श, ईषत स्पृष्ट, विवृत, ईषद विवृत, संवृत, आभ्यंतर प्रयत्न के बारे में समझाया है। हाँ, यदि आपको कुछ भी इसमें समस्या हो या समझ में नहीं आ रहा हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। जो भी समस्या हो हम उसको अच्छे से और बताने का प्रयास करेंगे। आगे आने वाले वीडियो में हम बाह्य प्रयत्न के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।